हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल youtuber dost poonam में। दोस्तों, आज का ये वीडियो मैं कन्या पूजन पर बना रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। सबसे पहले मैं आपसे बताना चाहूँगी कि कन्या पूजन के लिए आपको दो वर्ष से दस वर्ष तक की कन्याओं को बुलाना है अपने घर में और उनको भोजन कराना है। याद रखें, नौ कन्याओं के साथ में आपको एक बालक भी बुलाना है, क्योंकि बालक को हनुमान जी का रूप दिया गया है, इस वजह से आपको बालक को भी कन्याओं के साथ भोजन करवाना है। ऐसा माना जाता है कि दो वर्ष से दस वर्ष की कन्याएं जो होती हैं, जिनको हम कन्या पूजन के लिए बुलाते हैं, वो साक्षात माँ दुर्गा का ही रूप होती हैं। इस वजह से उनको भोजन करवाने से सुख शांति आती है और माता बहुत खुश होती हैं इनको भोग देने से, कन्या खिलाने से। तो मैं पहले बता देती हूँ कि दो वर्ष की से लेकर दस वर्ष की जो कन्याएं होती हैं उनमें किनका किनका रूप होता है, किस देवी का रूप होता है, ये मैं पहले बता देती हूँ। तो जो दो वर्ष की कन्या है उस वो कुमारी का रूप है, वो माता कुमारी हैं। और जो तीन वर्ष की कन्या है वो त्रिमूर्ति के नाम से जानी जाएगी। चार वर्ष की कन्या कल्याणी, पाँच वर्ष की रोहिणी, छः वर्ष की कालिका, सात वर्ष की चंडिका, आठ वर्ष की संभवी, नौ वर्ष की दुर्गा, साक्षात माता दुर्गा का रूप होती है। और जो दस वर्ष की कन्या है वो सुभद्रा का रूप होती है, माता सुभद्रा की। तो इस तरह से नौ कन्याओं का, नौ देवियों का हम लोग पूजन करते हैं। तो याद रखें, आपको जो नौ कन्याएं बुलानी है उनके साथ एक बालक भी बुलाना है, क्योंकि इन माताओं के साथ में जो ये देवी आएंगी, नौ देवी, इनके साथ में हनुमान जी का भी रूप, एक बालक भी बुलाना चाहिए। इस वजह से नौ कन्या और एक बालक दस को खिलाना चाहिए। याद रखें, आपको बिना जातिवाद, बिना भेदभाव के कन्याओं को बुलाना चाहिए और उनकी अच्छे से पूजा अर्चना करनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि कन्याओं को क्या करें। सबसे पहले तो आप एक दिन पहले ही जाकर सभी कन्याओं को निमंत्रण दे दीजिए कि आपको कल हमारे घर में खाना पर आना है। इस तरह से आप कन्याओं को बुलाइए और उनसे पूछ भी लीजिए कि आपको क्या भोजन पसंद है। जो कन्याएं हैं जिनको आप बुला रही हैं उनसे पूछ लीजिए कि आपको क्या खाना है, हलवा पूड़ी चना खाना है या खीर खाना है या जलेबी खाना है, दही खाना है, जो उनको पसंद हो। और नौ कन्याओं में जिसकी गिनती सबसे ज़्यादा हो, जो चीज़ ज़्यादा खाने की डिमांड रख रही हो आपकी कन्या, वो चीज़ आप मंगवा लीजिए। जैसे जैसे आपने नौ कन्या पूछी हैं उसमें छः कन्या हैं, उसमें दही जलेबी की बात कर रही हैं, तो फिर आप दही जलेबी ही मंगवा लीजिए, क्योंकि कन्याओं को खुश रखेंगी तो माता रानी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होंगी। इस वजह से कन्याओं के पसंद का ही भोजन बनाएं। दूसरी बात, जब कन्या घर पर आएँ तो उनको अच्छे से आसन पर बैठाना है आपको, और उनके पैर धुलने हैं और एक किसी अच्छे साफ कपड़े से उनके पैर पोंछने हैं और उनको जो रंग आता है आलता वो उनके पैरों पे लगाना है। याद रखें कन्याओं के, ये मैं आपको बात बहुत ध्यान से आप लोग सुन लीजिए, कन्याओं के पैर में पूरा रंग नहीं लगाना है आपको, आधी जगह उनकी छोड़ देनी है। पीछे जो एड़ी होती है उस पर रंग कन्याओं को नहीं लगाना है, क्योंकि उतना जो रंग होता है वो शादी के समय लगाया जाता है। इस वजह से कन्याओं की पूरी एड़ी में रंग नहीं लगाना चाहिए। रंग आपको लगाना है, ऐसा नहीं है कि रंग नहीं लगाना, रंग आपको लगाना है, लेकिन रंग पूरे पैर में नहीं लगाना है। जिस तरह से औरतें लगाती हैं उस तरीके से रंग नहीं लगाना है। कन्याओं के पैर में चाहें तो आप उनकी उंगलियों के बीच में ऐसे भर दीजिए और उनके जो नाखून है उसमें भर के और बीच में एक ऐसे बिंदी टाइप की बना दीजिए। पूरा एड़ी आपको नहीं भरना है। और आपको क्या करना है कि एक थाल सजा लेनी है, जैसे आप माता रानी की पूजा करती हैं उसमें अच्छत वगैरह, रोली, चंदन जो रखते हैं उस तरीके से आपको एक आरती सजानी है। और जो कन्याएं हैं आपको उनको बहुत अच्छे से उनकी आरती करनी है और फिर उनको खाना खिलाना है। और याद रखें, कन्याओं के सर पे चुनरी ज़रूर डालें। आपको नीला और काला चुनरी या वस्त्र जो आप दे रही हो वो ना दें, नीला और काला देना वर्जित है, बाकी आप किसी कलर का दे सकती हैं। ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ कि नहीं आपको वस्त्र ही देने हैं, आप रुमाल भी दे सकते हैं, या आप, आप चुनरी देना चाहें तो चुनरी दे सकते हैं, या आप बच्चों के पसंद का जैसे लंच बॉक्स दे दीजिए, किचन सेट दे दीजिए, गुड्डा गुड़िया दे दीजिए, कई तरह से आते हैं खिलौने, आप उस तरीके से दे दीजिए बच्चों को। हेयर बैंड वगैरह भी दे दीजिए जो आपको आसानी से मिल जाए, जो जितनी आपकी क्षमता है, जितना आप करना चाहते हैं उतना आप दे दीजिए। केवल चुनरी भी दे सकते हैं, लेकिन दक्षिणा कन्याओं को ज़रूर देना चाहिए, कंपलसरी है, देना चाहिए, दक्षिणा कन्याओं को ज़रूर देना चाहिए। और याद रखें दक्षिणा के साथ में आपको कोई फल भी देना है, आप केला ले लीजिए, सेब ले लीजिए, संतरा ले लीजिए, अनार ले लीजिए, जो भी फल आपके पास हो सुविधा के अनुसार वो फल कन्याओं को ज़रूर देना चाहिए। और कन्याओं को कुमकुम वगैरह बहुत अच्छे से लगाना चाहिए, उनके सर में कुमकुम लगाना चाहिए। और याद रखें जब कन्याएं भोजन कर लें उसके बाद आपको एक थाल लेनी है और कन्याओं को खड़ा नहीं होने देना है। आपको एक थाल लेनी है और एक किसी जग में किसी की मदद कर ले लीजिए, आप उस जग में पानी ले लें और कोई भी आपके पास बर्तन है उस बर्तन में कन्याओं, जो कन्या आपके घर में आएंगी उनके हाथ धुलवा लीजिए। कन्याओं को खड़े होके ऐसे मत बोलिए कि नहीं आप जाके जाओ वॉशरूम तो वहाँ धुल के आओ, ऐसे आप नहीं करना है। आपको किसी थाल में उनको किस जो भी बर्तन आपके पास हो, कोई टब वगैरह जिसमें आप धुलवा लीजिए उन कन्याओं के हाथ और अच्छे से पोंछ दीजिए, साफ कर दीजिए। ऐसा माना जाता है कि आप जितनी कन्याओं की जितनी अच्छे से पूजा करेंगी, जितने अच्छे से कन्याओं को भोजन करेंगी, माता उतनी प्रसन्न होती है। वो साक्षात माता का ही रूप होती हैं, जो कन्याएं होती हैं वो साक्षात माता का ही रूप होती हैं। इस वजह से कन्याओं का बहुत ही अच्छे से आदर सम्मान करना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि एक पंडित थे श्रीधर, उनके कोई संतान नहीं थी। जो मैं कहानी बता रही हूँ, कन्या भोजन क्यों करवाया जाता है, कब से ये परंपरा चली आ रही है, उस बारे में कहानी सुन लीजिए। तो कहानी ऐसी है कि श्रीधर नाम के एक ब्राह्मण थे, एक पंडित थे, उनके कोई संतान नहीं थी। जब श्रीधर ने कन्या, गांव की कन्याएं थी उनको भोजन करवाया तो जो भैरवनाथ थे उन्होंने उनकी पूजा में व्यर्थ किया था। कन्याएं नहीं जो आई थी कन्याएं, उनको उन्होंने मूर्छित कर दिया था और श्रीधर पंडित जो थे उनकी जो कन्या भोजन था वो अधूरा रह गया था। तो उन्होंने माता रानी से विनम्र निवेदन किया था कि आप मेरी पूजा को पूरा कीजिए। तो माता रानी खुद नौ माता थी, वो खुद श्रीधर पंडित के घर में आई थी और उन्होंने जो श्रीधर पंडित थे उनका जो व्रत था, जो नौ कन्याओं का उनका प्रण था, संकल्प था, वो पूरा किया था। और उन्होंने ऐसा बोला था श्रीधर से कि आप भंडारा रखिए अपने घर में, और इस तरह से माता विलुप्त हो गई थी। तब से ये प्रथा चली आ रही है कि कन्याओं को भोजन कराया जाता है। और श्रीधर के कोई संतान नहीं थी तो उन्होंने जब नौ कन्याओं को भोजन करवाया जब, तो उनको एक संतान हुई थी। इस वजह से तब से बराबर प्रथा चली आ रही है कि हम लोग कन्याओं को भोजन करवाते हैं। और याद रखें, कन्या पूजन अष्टमी और नवमी में करें तो बहुत ही अच्छा होता है। कन्या पूजन अष्टमी नवमी में ही करना चाहिए। और क्या नहीं करना चाहिए, जिस दिन कन्याओं को भोजन आपने करवाया है तो आपको क्या नहीं करना चाहिए ये सुन लीजिए। जिस जगह पर कन्या खाना खा रही होती हैं तो उनका कुछ जो खाना होता है वो फैल वगैरह जाता है या पानी फैल जाता है या कोई खाना फैल जाता है, तो कुछ लोगों की ऐसी आदत होती है कि तुरंत झाड़ू या पोछा लेके उसको साफ़ कर देते हैं। तो ये आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से माता नाराज़ हो जाती हैं। तो आपको कन्याओं को भेजने के तुरंत बाद सफाई नहीं करनी है। मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि नहीं आपको गंदा ही पड़ा रहने, लेकिन क्या करें आप, आपको ज़्यादा सफाई का शौक़ है तो आप दो तीन घंटे रुक जाइए, उसके बाद आप सफाई कर लीजिए, या आप सुबह रुक जाइए तो शाम को कर लीजिए। आप इस ऐसा कर सकते हैं। तुरंत कन्याओं के तुरंत जाने के बाद आपको सफाई नहीं करनी चाहिए। और क्या नहीं करना चाहिए, कुछ लोगों की आदत होती है, मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि सब लोग ऐसा करते हैं, पर कुछ लोगों के लिए मैं बोल रही हूँ, कुछ लोग ऐसा करते हैं कि जो कन्याएं आपका खाना खा के जाती हैं, जो जूठे बर्तन पड़े होते हैं उनको धुलते हैं, जो बर्तन उसके तुरंत बाद नहा लेते हैं। तो ये आपको बिल्कुल नहीं करना है। आप बर्तन धुल लीजिए लेकिन आपको नहाना बिल्कुल नहीं है। इस तरह से आप कन्या पूजन कीजिए ताकि माता आप पर प्रसन्न हो और मनवांछित आपको जो फल है वो मिलेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपनी राय मेरे साथ साझा जरूर कीजिए। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।